नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारे YouTube channel result guru के ऊपर। और आज का हमारा जो मेगा सेशन होगा, लगातार सवालों की भरमार, सवालों की बौछार लगातार। तो आते हैं, शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। सर देखिए, जितने भी एग्जाम्स, चाहे आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको हमारा ये जो सेशन है लगातार सवालों की भरमार वाला, इसके अंदर आप जितने भी चाहे आप एग्जाम्स दें, सब एग्जाम में ये सिलेबस के अंदर क्वेश्चंस निश्चित रूप से आने ही आने हैं और इनसे हटकर क्वेश्चन नहीं आएंगे। तो प्रैक्टिस सेशन बहुत ही शानदार हो जाएगा, आपकी स्पीड, आपकी एक्यूरेसी, सभी चीजों का आपको पता चलेगा इस हमारे सेशन के द्वारा। तो शुरू करते हैं सर आज का हमारा पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सर पास। यहां पर रिलेटेड वर्ड आपको फाइंड आउट करना है कि रीजन से S F B T P O निकल कर आया है, तो थिंक से यहां पर क्या निकल कर आएगा ये आपको फाइंड आउट करना है बेटा। देखिए आर से एस हो गया बेटा, ई से एफ हो गया, ए से बी, एस से टी, ओ से पी, एन से ओ, यानी प्लस का वन सभी के अंदर इंडिकेट हो रहा है। सर टी, टी से प्लस वन कौन हो जाएगा? यू। बेटा यू ऑप्शन तीन ऑप्शंस के अंदर है, आगे और चलेंगे बेटा। लास्ट वाले ऑप्शन को देख लें बेटा, लास्ट वाला जो वर्ड है, लास्ट वाला जो अल्फाबेट है उस पर ध्यान दें आप। लास्ट वाला अल्फाबेट, पहला वाला तो यू है लेकिन लास्ट वाला सभी में डिफरेंट है, तो लास्ट वाले को प्लस वन करें, टाइम बचेगा आपका। के, के के बाद में कौन आता है? एल। बेटा लास्ट का वर्ड आएगा एल, पहला आएगा यू, यानी option number B is the correct answer. अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा, बी सी एफ ई और एन ओ आर क्यू। बेटे देख, ये दो पर आता है, ये तीन पर, ये छह पर और ये पांच पर। बेटा यहां पर देखेंगे ये आठ पर आता है, ये नौ पर, ये बारह पर और ये ग्यारह पर। बेटा ध्यान से देखो, दो से आठ हो गए, तीन से नौ हो गए, छह से बारह हो गए, पांच से ग्यारह हो गए। बेटा तुमने ध्यान से देखा होगा सभी के अंदर प्लस का सिक्स ऐड हो रहा है, देख पा रहे हो, प्लस का छह जुड़ रहा है सभी अल्फाबेट्स के अंदर। तो यहां पर भी छह अल्फाबेट जोड़ दें सर, छह जोड़ दें सभी के अंदर। सर फोर्टीन प्लस सिक्स ट्वेंटी, ट्वेंटी पर कौन आ जाएगा बेटा? टी। फिफ्टीन, वो आता है फिफ्टीन पर बेटा, फिफ्टीन प्लस सिक्स ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन पर आ जाएगा बेटा यू. आर अट्ठारह, अट्ठारह और छह चौबीस, चौबीस पर आ जाएगा बेटा डब।
ठीक है, सॉरी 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 क्या कर दिया, एक्स और क्यू, क्यू आता है बेटा सत्रह पर, सत्रह और छह तेईस, T U X W. Clear है बेटा, फंडामेंटल्स क्लियर है आप सभी के। अगला सवाल देखेंगे बेटा, नेक्स्ट सवाल देखिए बेटा, स्पीड को बढ़ाना है, स्पीड को अगर आपको कंपटीशन के अंदर जाना है, स्पीड को बढ़ाना है, देन मेंटेन करनी पड़ेगी अपनी फिजिबिलिटी, अपनी विजिबिलिटी और अपनी एक्यूरेसी, तीनों चीजों को। क्या आप कर रहे हैं, क्या वो सवाल सही है कि नहीं है, पहला पॉइंट। सेकंड नंबर का पॉइंट बेटा, जिस क्वेश्चन को आपने किया है, आपने उस क्वेश्चन को करने में कितना टाइम आपका खर्च हुआ है, कितना टाइम आपने कंजप्शन किया है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं बेटा, आप एग्जाम के ड्यूरेशन में उस सवाल को कर पा रहे हैं कम सेकंड में, एक बच्चा बीस सेकंड में सवाल कर रहा है, आप दस में कर रहे हैं, आप अपने दस सेकंड बचा रहे हैं। एग्जाम में एक एक सेकंड, एक एक नंबर को लेकर इंपॉर्टेंस रखता है बेटा। एक घंटे का पेपर होता है, क्वेश्चंस की संख्या बहुत ज्यादा होती है, जिसके कारण से कंपटीशन में बच्चे मार खा जाते हैं। आइए अगला सवाल देखिए सर, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ए से सी, जेड से एक्स, पी से डी और वाई से डब्ल्यू। देखिए जरा ध्यान से बेटा, ए के अंदर अगर मैं दो जोड़ दूं तो सी हो गया, ठीक है, और ई के अंदर अगर मैं दो जोड़ दूं तो जी हो गया, ठीक है बेटा। बेटा यहां पर जेड, जेड आया है माइनस का दो, जेड में अगर मैं माइनस दो कर दूं, जेड आता है छब्बीस पर, एक्स आता है ट्वेंटी फोर पर, यानी माइनस का दो हुआ है बेटा। वी आता है, वी आता है बाईस पर, और बाईस में से अगर मैं दो लेस कर दूं तो बेटा दो लेस करने पर कौन आ जाएगा, G T. Option number A is the correct answer, ठीक है। आगे और चेक कर लें, बी से डी तो एफ से एच, ये रहा देख लीजिए, वाई, वाई से डब्ल्यू यानी माइनस दो, तेईस पच्चीस। सर यू, यू आता है इक्कीस, उन्नीस पर कौन आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा बेटा, ये रहा देख लो, ठीक है। हाँ, फटाफट आंसर लगा दें आप जल्दी से। अगला सवाल देखिए बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा बेटा, सी यू टी। अब यार यहां पर तो कट दे रखा है, यहां पर अल्फाबेट की संख्या बढ़ चुकी है, मामला थोड़ा सा गंभीर हो चुका है, समझ से बाहर हो रहा है। कोई इश्यू नहीं है बेटा, ज्यादा अपना परेशानी है ही नहीं। फटाफट क्वेश्चन का आंसर निकाल के बताऊंगा, जल्दी करो जल्दी करो आप लोग, फटाफट करने की कोशिश करो, फटाफट जल्दी जल्दी। स्पीड अपनी मेंटेन रखेंगे सर, स्पीड को हमेशा मेंटेन रखेंगे तभी मामला बन पाएगा।
देखें बेटा, बेटा सी, इस सी के जस्ट पहले वाला और जस्ट बाद वाला दोनों लेटर्स यहां पर पुटअप किए गए हैं। सी से पहले आता है बेटा बी और सी के बाद आता है बेटा टी, तो बी डी यहां पर पुटअप हुआ है, ठीक है। अब यू, बेटा यू के पास पहले वाला और बाद वाला, बेटा यू से पहले तो आता है टी और बाद में आता है B, B D T V है, बिल्कुल है सर। इसी तरीके से टी, टी के जस्ट पहले वाला और टी से जस्ट बाद वाला, सर टी के पहले आता है एस और बाद में आता है यू। तो देख लें B D T V S U, ये यहां पर पुटअप किया गया है कोडिंग, सॉरी इस लेटर से इस लेटर तक जाने के लिए इसने इस तरीके से कोड किया है। बेटा निकाल लेंगे टिप का, टी से पहले कौन आता है बेटा, एस आता है, बाद में कौन आता है, यू आता है, एस यू, बेटा एस यू पहले और सॉरी दूसरे और चौथे ऑप्शन दो दो के अंदर है। आगे और छानबीन कर लेते हैं। आई से पहले कौन आता है, आई आता है सर जी नाइन पर, आई से पहले आता है आठ, एच और बाद में आता है दस पर जे, पी सिक्सटीन, पंद्रह और सत्रह। तो बेटा पंद्रह पर कौन आ जाएगा, पी से पहले कौन आता है? वैसे तो ऑप्शन तुम्हारा ध्यान से देखोगे निकल चुका है, आगे निकालने की आवश्यकता है ही नहीं, लेकिन फिर भी बेटा पी से पहले ओ और पी के बाद Q, S U H J O Q, H J जैसे ही मैंने लिखा आपका आंसर यहां पर निकल चुका था। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर फटाफट बेटा जल्दी से स्पीड स्पीड बनाएं जल्दी से। अगले वाले अल्फाबेट पर जाने के लिए दो दो जुड़ रहे हैं, एक पर आता है एक में दो जुड़े तीन, तीन पर आता है सर पहले वाले के अंदर दो जुड़े हैं, अगले वाले सी से एफ जाने में बेटा तीन जुड़े हैं, ठीक है। ए से सी जाने में बी सी दो अल्फाबेट जुड़े हैं, जबकि सी से एफ जाने में ये तीन पर आता है, ये छह पर आता है, तीन जुड़े हैं। तो बेटा इसी तरीके से पहले में आप दो जोड़ दें, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह पर आ जाएगा बेटा ओ, और पंद्रह ओ आता है पंद्रह पर, पंद्रह में तीन जोड़ देंगे अट्ठारह पर आ जाएगा बेटा आर। देख लें क्लियर है, फंडामेंटल्स क्लियर होने चाहिए बेटा, स्पीड मेंटेन होनी चाहिए, फंडामेंटल्स क्लियर होने चाहिए। फटाफट स्पीड देखिए बेटा जल्दी से, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर फटाफट जल्दी से नजर डालिए इसके ऊपर, नजर डालिए बेटा फटाफट, स्पीड अपनी मेंटेन रखेंगे, फास्ट स्पीड से क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, जितना जल्दी हो सके स्पीड अपनी हमेशा बरकरार रखेंगे, स्पीड नहीं तो मामला हमेशा गड़बड़।
देखिए बेटा बी सी डी, बेटा ये आता है दो पर, ये आता है तीन पर और ये आता है चार पर, ये आता है बेटा सात पर, ये आता है छह पर और ये आता है बेटा पांच पर। बेटा ध्यान से देखिए, दो में पांच जुड़े सात हो गए, दो में पांच जुड़े सात हो गए, तीन में, तीन में बेटा कितने जुड़े, तीन जुड़े छह हो गए, और चार में दो जुड़े पांच हो गए। बेटा यहां पर चार में एक जुड़ा पांच, तीन में तीन जुड़े छह। यहां पर इस तरीके से अगर मैं कंपैरिजन करता हूं तो मामला यहां पर सॉल्व नहीं हो रहा है। अब बेटा एक बार आप एक काम कर लें, बी से आप दो से आठ आगे वाले डिजिट को देखें जरा, करने की कोशिश करें, आगे वाले डिजिट का करने की कोशिश करें बेटा, फटाफट स्पीड देखें अपनी, मेंटेन रखें। बेटा अब मेरी बात सुनो, अगर मैं इस तरीके से करूं इस सवाल को, चार और तीन जुड़े सात, तीन और तीन जुड़े बेटा छह, और दो और तीन जुड़े बेटा पांच, यानी डी का कंपैरिजन किया है जी से, सी की कनेक्टिविटी बनाई है एफ से, बी की कनेक्टिविटी बनाई है ई से। तो बेटा इसी तरीके से जो लास्ट वाला डिजिट है उससे आएगा पहला डिजिट, जे आता है बेटा, जे कितने पर आता है, दस, दस पर, जे कितने पर आता है, दस पर, दस में तीन जोड़ दें बेटा, प्लस का तीन हो रहा है, ध्यान से देख लें आप बेटा, यहां पर जे में तीन जोड़ दें, तेरह पर कौन आ जाएगा, एम। बेटा आई नाइन पर आता है और नाइन में तीन जोड़ दें बेटा बारह, बारह पर कौन आ जाएगा, एल। आठ बेटा एच आता है आठ पर, आठ में तीन जोड़ दें बेटा ग्यारह पर कौन आ जाएगा, K. M L K is the correct answer. ठीक है, सवाल को करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा आपको क्लियर कट होना चाहिए बेटा। अगला सवाल देखिए बेटा, बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही कंपैरेटिवली सवाल, ये इक्विवेलेंट सवाल है, नंबरिंग्स आपको याद होनी चाहिए, सेकंडों वाला क्वेश्चन है बेटा। एम तेरह ओ पंद्रह, सीधा सीधा नंबर पुटअप किया गया है यार, आठ और जे आता है दस, आठ सौ दस इज द करेक्ट आंसर। खेल खत्म बेटा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, बहुत ही सिंपल सवाल, देखते ही क्वेश्चन का आंसर निकल के आ रहा है, नंबरों से प्यार और तुरंत हाहाकार।
देखो सात की स्क्वायर forty nine plus one fifty, ग्यारह की स्क्वायर बेटा इलेवन की स्क्वायर हो जाएगी one twenty one plus one, one twenty two, एक सौ बाईस। समझ में आया कि नहीं आया सभी के? क्लियर है? अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, फटाफट देखिए जरा। सात से पांच, बेटा देखो सभी के अंदर हर एक डिजिट के अंदर यहां पर माइनस का दो हो रहा है। सात में दो गए पांच, पांच में दो गए तीन, आठ में दो गए छह और चार में दो गए दो। बेटा यहां पर भी माइनस दो कर कर आप देख ले, फोर में माइनस दो कर देंगे बेटा दो आ जाएगा, छह में दो घट चार, पांच और एक, two four five one is the correct answer, option number B. देख लें बेटा अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, देखते ही क्वेश्चन का आंसर निकल के आ रहा है। इतना झंझट का काम ही नहीं है, इतना टिपिकल काम ही नहीं है बेटा। सवाल देखो, दस, दस की स्क्वायर बराबर सौ, बेटा सौ तो है नहीं लेकिन नजदीकी है, एक घटा दिया, एक घटाया तभी तो निन्यानवे आया, बिल्कुल सही है। तो नौ की स्क्वायर हो जाएगी राजकुमार इक्यासी, घटा दो एक, एक घटा दो। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें बेटा, 37 से 23, 19 से क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा, और देखते ही सवाल का आंसर आंखों के सामने छा गया है बेटा। इतना सिंपल क्वेश्चन है ये वाला भी, सवाल का आंसर देखो फटाफट आ रहा है निकल कर। बेटा 37 से 23 आने में माइनस के 14 लेस हुए हैं, हुए कि नहीं हुए हैं भाई? 37 से 23, यहाँ पर 3 में से 1 गया 2 बचे, 7 में से 4 गए 3 बचे, यानी 14 लेस हुए। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर 14 आप लेस कर दें बेटा, आंसर तो आपकी स्क्रीन पर दिख ही रहा है आपको, कहाँ दिक्कत है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर बेटा, देखो इन क्वेश्चंस के अंदर क्या करना है आपको, यहां पर देखो सवाल पढ़ो पहले। फ्रॉम द अमंग अल्टरनेटिव्स, दिए गए इन अल्टरनेटिव्स में से सेलेक्ट द वन, एक ऐसा बंदा छांटिए, एक ऐसी चीज छांटिए आप जिसे इस गिवन सेट से मिलता जुलता हो, यानी इसके अंदर जो चीजें हो रही हो वही इस गिवन सेट के अंदर, इनमें से चार ऑप्शंस के अंदर वही उसी तरीके का पैटर्न फॉलो हो रहा हो। सिमिलैरिटी के क्वेश्चंस आते हैं। ये दिया गया समूह जो है, दो गिवन सेट दे रखा है, ऐसा का ऐसा सेट दोबारा आपको बनना चाहिए। बेटा अब अगर मैं देखूं तो दो का सात से मल्टीप्लाई कर दूं फोर्टीन आ गया, और दो का आठ से मल्टीप्लाई कर दूं तो सोलह आ गया। एक बार सात से मल्टीप्लाई हुआ है, एक बार आठ से हुआ है बेटा। दो का बेटा मल्टीप्लाई करूंगा तो सात तो आ ही नहीं रहा है, तीन का मल्टीप्लाई करूंगा सात बार इक्कीस आ रहा है, और आठ इंटू तीन चौबीस आ रहा है। ऑप्शन नंबर बी देख लें आप, मैं इस सेट को चेक भी करा देता हूं सर आपको। थ्री ट्वेंटी वन ट्वेंटी फोर, ध्यान से देखें, चेक भी करा रहा हूं सर। तीन को सात से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद दोबारा इस चीज को मल्टीप्लाई करने पर एक बढ़ जाएगा, सात से किया है तो एक बढ़ जाएगा, यानी कि आठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ट्वेंटी फोर। बिल्कुल एज इट इज इस सेट के जैसा ये बी वाला सेट है, उसके अलावा किसी में कोई चीजें एज इट इज दिया गया समूह जो है वो और किसी में नहीं बन रहा है। चार को चार से मल्टीप्लाई करेंगे सोलह जरूर आ जाएंगे, पर चार को पांच से मल्टीप्लाई करेंगे बीस आएंगे। दो को मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ किसी भी कंडीशन में आ ही नहीं रहा है। ऑप्शन केवल एकमात्र बेटा कौन सा सेट हो रहा है, बी वाला ऑप्शन। अगला सवाल बेटा, फटाफट अपना दिमाग लगाएं और जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दें मुझे, जल्दी से आंसर दें बेटा। बेटा यहां पर देखो, चार का अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूं, है ना, सेट एक बार कंपैरिजन करके देखते हैं। दो से मल्टीप्लाई करके दो जोड़ दिया बेटा, ठीक है, और बेटा चार को तीन से मल्टीप्लाई किया, बारह आ गए, बारह और तीन पंद्रह हो गए। ये वाला पैटर्न फॉलो हो रहा है बेटा। एक बार इसमें करते हैं, तीन को एक से मल्टीप्लाई किया तो बेटा मामला एक ही जोड़ना पड़ेगा, चार आ जाएगा। तीन को दो से मल्टीप्लाई करने पर सेट नहीं हो रहा है। यहां पर देखते हैं बेटा, यहां पर दो को मल्टीप्लाई करते हैं बेटा कितनी बार, दो को मल्टीप्लाई करते हैं अगर चार बार तो आठ आ रहा है, फिर चार जोड़ेंगे तो बेटा आठ चार बारह हो गए। ये भी वो सेट नहीं बैठ रहा है, जो पैटर्न उसमें है वो सेट नहीं बैठ रहा है। बेटा पांच को दो से मल्टीप्लाई करेंगे दस आ जाएगा, और दस में दो जोड़ देंगे तो बारह आ रहा है। पांच को तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे पंद्रह आ रहा है, और तीन ही जोड़ देंगे तो अट्ठारह आ रहा है।
मामला ये बिल्कुल सेट हो रहा है। एक बार आप इसमें भी देख लें, सात को एक से मल्टीप्लाई करेंगे, चीजें सेट नहीं हो रही हैं। एक तो पैटर्न ये वाला फॉलो कर रहा है बेटा, एक बार आपको समझ में नहीं आया मैं दोबारा बता सकता हूँ। पांच है, बारह है और अट्ठारह है। बेटा पांच को तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, पंद्रह आ गए, पंद्रह सॉरी पांच को बेटा दो से मल्टीप्लाई कर दिया, दस आ गए, दस और दो जोड़ दिए, बारह आ गए। बेटा पांच को तीन से मल्टीप्लाई कर दिया बेटा पंद्रह आ गए, पंद्रह में तीन जोड़ दिया बेटा अट्ठारह आ गए। ठीक है, एज इट इज जो पैटर्न ऊपर वाले में था वही पैटर्न फॉलो हो रहा है। आप बोलेंगे कुछ और मामला नहीं बैठ सकता क्या? बिल्कुल दूसरा भी बैठ जाएगा। देखो आप ध्यान से देखो बेटा, नई नई चीजें सीखो। चार, चार में छह जोड़े दस आ गए, ठीक है, चार में छह जोड़े दस आ गए और दस में पांच जोड़े पंद्रह आ गए। एक बार छह जुड़े, एक बार पांच जुड़े, यानी घटते क्रम में चल रहा है सर मामला। यहां पर देखेंगे आप पांच, बारह और अट्ठारह। बेटा पांच से बारह जाने के लिए पांच जुड़े तो आगे की तरफ, आगे की तरफ बेटा नहीं नहीं नहीं, ये वाला मामला तो यहां पर सेट नहीं बैठेगा बेटा। अच्छा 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 रुक जाओ रुक जाओ, क्या कर दिया मैंने? अरे यार आ, गलत कर दिया, रुक जाओ। पांच में सात जुड़ेंगे तो आएंगे ना बारह, यार दिमाग कहाँ काम काम ही नहीं कर रहा है। ओहो, खोपड़ी को एक बार याद दिलाना पड़ता है कि भाई जाग जाओ दोबारा। पांच में सात जुड़े बारह हो गए और पांच में बारह में छह जुड़े अट्ठारह हो गए। बेटा ध्यान से देखो, प्लस का छह प्लस का पांच, मतलब घटते क्रम में है। यहां पर सात और छह घटते क्रम में है, तो चीजें अगर ये वाली अप्लाई करेंगे तो भी ऑप्शन सी ही निकल कर आएगा, दूसरा नहीं आएगा। तीन जुड़े फिर बेटा छह जुड़ गए, दो में छह जुड़ेंगे तो आठ होगा, फिर दो ही जुड़ गए, यानी सात में तीन जुड़े तो बेटा दो जुड़ने चाहिए, यहां पर आठ जुड़ रहे हैं, तो ये वाला पैटर्न घटते क्रम वाला भी किसी में सेट नहीं बैठ रहा है। अगले सवाल के ऊपर आए बेटा फटाफट जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राहुल और रॉबिन भाई हैं, प्रमोद रॉबिन के पिता हैं। बेटा राहुल और रॉबिन, राहुल और रॉबिन दोनों के दोनों बेटा भाई हैं। प्रमोद रॉबिन के पिता हैं तो प्रमोद राहुल के भी पिता हो जाएंगे, प्रमोद रॉबिन के पिता हैं। शीला प्रमोद की बहन है, बेटा कोई शीला है जो इस प्रमोद की बहन है, बहन है। प्रेमा प्रमोद की भांजी है, प्रेमा है कोई वो प्रमोद की भांजी है। प्रमोद की भांजी का मतलब है शीला की बेटी है, शीला की इसकी बेटी है कौन? प्रेमा।
ठीक है, हाँ, शुभा शीला की नातीन है। शुभा जो है वो शीला की नातीन है। शीला की नातिन, नातिन का मतलब होता है शीला की नातिन है बेटा, नातिन यहाँ पर दोईती, ये ध्यान रखो। Shubha is Sheela's grand daughter, Sheela's grand daughter. तो शीला की ग्रैंड डॉटर कौन हो जाएगी? शीला के आ, बेटी की बेटी कौन है? आ, शुभा। ठीक है, शुभा शीला की नातीन है। आगे देखते हैं बेटा, how is Rahul related to Shubha. तो राहुल का शुभा से क्या संबंध हो जाएगा बेटा? देखो राहुल का शुभा, राहुल जो है आ, वो इसे शुभा का बेटा, शुभा का देखो, शुभा की जो आ, ये है प्रेमा, शुभा की जो माँ है, तो जाहिर सी बात है वो राहुल उसका भाई है, यानी कि इसकी माँ का भाई, यानी कि ममेरा भाई, इसका शुभा का नहीं बेटा, शुभा का क्या लगेगा? मामा, मैटरनल अंकल हो जाएगा बेटा। एक चौथा ऑप्शन है, दिख नहीं रहा है लेकिन कोई इशू नहीं है, दिखा देंगे उसको भी। भांजा, नेफ्यू दे रखा है, ठीक है। तो बेटा पूछा किसके बारे में? How is Rahul related to Shubha. तो राहुल क्या हो जाएगा बेटा? राहुल हो जाएगा यहाँ पर, एक सेकंड, राहुल हो जाएगा यहाँ पर मामा, मैटरनल अंकल। अगला सवाल कर दें, अगले सवाल के ऊपर देख लें एक बार इसको ध्यान से क्वेश्चन को, और नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं फिर। अगला सवाल देख लें बेटा फटाफट, जल्दी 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 निकालिए फटाफट। देखिए बेटा, प्रीति का एक बेटा है जिसका नाम अरुण है। बेटा प्रीति है, उसका एक बेटा है जिसका नाम अरुण है। प्रीति का एक बेटा, उसका नाम अरुण। ठीक है बेटा, आगे देखते हैं। राम प्रीति का भाई है, इस प्रीति का कोई भाई है जिसका नाम है राम। ठीक है, नीता की एक बेटी भी है जिसका नाम रीमा है। अब ये नीता जो है वो नई कहानी आ चुकी है। नीता की एक बेटी भी है जिसका नाम राम, रीमा है। अब नीता है कोई, उसकी नीता की एक बेटी है, Neeta too has a daughter named Reema.
नीता की एक बेटी है जिसका नाम रीमा है, ठीक है। नीता राम की बहन है। अब नीता का और राम का रिलेशन अब निकल कर आया है कि नीता जो है वो इस राम की बहन है। तो भाई इस राम की अगर बहन होगी नीता, राम की अगर बहन हो जाएगी तो जाहिर सी बात है रीमा यहां पर आ जाएगी, ठीक है। हाँ, नीता राम की बहन है। अरुण का रीमा से क्या संबंध है? ये जो अरुण है, इस अरुण का इस रीमा से क्या संबंध है, यानी अरुण क्या लगेगा इस रीमा का? तो जाहिर सी बात है रीमा की माँ, रीमा की माँ, ध्यान से सुनो, रीमा की माँ और उसका भाई यानी कि रीमा का मामा, रीमा की माँ और उनका भाई मामा, रीमा की ये हो सकता है माँ, इसका कंफर्म नहीं है, ये मामा भी हो सकता है और आ, मौसी भी हो सकती है। रीमा की मा, मामा भी हो सकता है और रीमा की मौसी भी हो सकती है, ठीक है। तो रीमा की अगर मौसी है तो जाहिर सी बात है अरुण इसका मौसी का लड़का या मामा का लड़का जो भी हो, मौसेरा भाई है। ये तो लड़का है, ये कंफर्म है। इसके बारे में, अरुण के बारे में पहले से ही पता है, ऊपर ही दे रखा है कि अरुण जो है वो एक लड़का है प्रीति का, तो अरुण निश्चित रूप से भाई होगा। इसकी मौसी हो चाहे मामा हो, भाई होगा, तो मौसेरा भाई, कजन ब्रदर, ठीक है। अगला सवाल देखें बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, फटाफट देखें, दिमाग लगाएं अपना जल्दी से। हमें यहां पर इन चारों में से चेक करना है। मैंने चेक करने की कंडीशंस आपको बता रखी है सर, पहले भी चेक करने की कंडीशंस पहले भी डिफाइन कर रखी है कि डिवाइड का जो सिंबल होता है उसे पहली प्रायोरिटी दी जाती है। यहां पर ये सिंबल कोई मतलब नहीं है सर इनका, ये सब बेकार हैं। इन सिंबल्स को ऊपर वालों से चेंज करना पड़ेगा, तो इन सिंबल्स का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है यहां पर चेंज करना। डिवाइड का सिंबल आएगा कहां से? माइनस। माइनस का मतलब क्या है? माइनस का अर्थ विभाजन है, डिवाइड है। सर सॉल्व करें, यहां पर अगर डिवाइड आएगा तो क्या 14 का 24 में डिवाइड हो रहा है क्या? मामला गड़बड़, यहां पर भी, यहां पर भी गड़बड़, यहां पर मामला बिल्कुल सही है और यहां पर माइनस का सिंबल ही नहीं है, तो कोई इशू नहीं है बेटा। चेक कर लें सी वाले ऑप्शन को, 24 डिवाइड बाय 12। बेटा आगे जाएंगे, प्लस का सिंबल किसको इंडिकेट कर रहा है? मल्टीप्लीकेशन को, मल्टीप्लाई बाय 12। और बेटा डिवाइड का सिंबल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? सब्ट्रैक्शन को, माइनस सिक्सटीन। बेटा मल्टीप्लाई का सिंबल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? एडिशन को, प्लस अट्ठारह। बेटा इन सबको दौड़ भाग करके छब्बीस आना चाहिए। यहाँ पर दो आ जाएगा इंटू बारह हो जाएगा माइनस सोलह। बेटा माइनस का सोलह और प्लस का अट्ठारह, अगर इन्हें सॉल्व करना चाहते हैं आप माइनस का सोलह तो प्लस का दो आ जाएगा बेटा, ठीक है। और यहाँ पर सॉल्व कर लें, बारह इंटू दो चौबीस प्लस दो अगर मैं सॉल्व करता हूं बेटा छब्बीस। मैंने सी को सॉल्व किया क्योंकि बारह का भाग चौबीस में आसानी से जा रहा था, यहां पर मामला पॉइंट्स के अंदर आ रहा था। केवल मैंने ये एक छोटी सी टेक्नोलॉजी अप्लाई की और मेरा आंसर सी आया, उसे मैंने चेक किया and the answer will be correct, and the answer will be correct in few seconds. थोड़े से सेकंड्स में सही हो गया वो। केवल एक छोटा सा लॉजिक लगाया है, डिवाइड को पहली प्रायोरिटी देनी है, फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है मेरे राजकुमार, समझ जाना। अगर लड़कियां देख रही हैं वीडियोस को तो राजकुमारी है वो, ठीक है। आ जाओ आगे देखो बेटा, वापिस वही कहानी वही चीजें। डिवाइड को चेक करना है बेटा, डिवाइड के सिंबल को फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, the divide symbol will be given first priority. बेटा डिवाइड का सिंबल प्लस से बनेगा आप, तो प्लस से बनेगा तो यहाँ तो मामला गड़बड़ है, यहाँ मामला सही है, यहाँ मामला सही है और यहाँ मामला सही है, यानी केवल पहले वाले ऑप्शन में मामला गड़बड़ है, बाकी सब में सही आ रहा है। बी से हम शुरुआत करते हैं बेटा, बी को चेक करते हैं। थर्टी सिक्स डिवाइड का सिंबल रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा माइनस को, minus six divide by three plus represent कर रहा है डिवाइड को, मल्टीप्लाई बेटा रिप्रेजेंट कर रहा है एडिशन को प्लस पांच और माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लाई को थ्री। बेटा सॉल्व कर लें, पांच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह आ जाएगा, यहां पर भाग देंगे दो आ जाएगा, माइनस का छत्तीस आ जाएगा। बेटा छत्तीस, छत्तीस में से दो जाएंगे थर्टी फोर आ जाएगा, थर्टी फोर प्लस फिफ्टीन अगर सॉल्व करते हैं बेटा तो फोर्टी नाइन आ जाएगा, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर बी रॉन्ग हो जाएगा बेटा। आगे चेक कर लेते हैं बेटा तीसरे ऑप्शन को, छत्तीस भाग छह। सर अगला जो सिंबल है यहाँ पर वो है माइनस का, माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लाई को, मल्टीप्लाई बाय तीन। आप चाहे तो मैं डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकता हूं इसको। यहाँ पर आ जाएगा बेटा छह, छह में से तीन, छह को तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, छह इंटू तीन अट्ठारह। बेटा सीधा सीधा सॉल्व करेंगे अट्ठारह आ जाएगा। क्रॉस का जो सिंबल है वो रिप्रेजेंट कर रहा है एडिशन को, जोड़ दे बेटा अट्ठारह और पांच, समझ गए। क्रॉस का सिंबल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एडिशन को। अट्ठारह और पांच कितने हो जाते हैं बेटा, आ, आगे चेक कर लेते हैं, लिख देता हूं। डिवाइड का सिंबल और है बेटा, डिवाइड माइनस को रिप्रेजेंट कर रहा है, माइनस का तीन। बेटा अट्ठारह और पांच हो जाएंगे ट्वेंटी थ्री, माइनस थ्री।
खत्म खेल। अंतिम ऑप्शन डी ऑप्शन बेटा 36 माइनस का मतलब होता है बेटा मल्टीप्लाई बाय सिक्स, प्लस का मतलब होता है बेटा डिवाइड बाय थ्री, मल्टीप्लाई का मतलब होता है बेटा एडिशन बाय फाइव और डिवाइड का मतलब होता है बेटा माइनस थ्री। सेवेंटी फोर आना चाहिए बेटा। यहां पर सॉल्व करेंगे, इसका आ जाएगा यहां पर दो डिवाइड बाय छत्तीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे बेटा आ जाएगा सेवेंटी टू, प्लस का फाइव और माइनस का थ्री है बेटा, इसको भी सॉल्व कर ले, प्लस का फाइव माइनस के थ्री को तो आ जाएगा प्लस का टू बेटा, seventy two plus two seventy four is the correct answer. सही जवाब ध्यान से देखें, बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, चलें अगले सवाल के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, फटाफट निकालें बेटा इसको। अब इनमें से एक ऐसा ऑप्शन आपको चूज करना है जो लैक ऑफ कॉमन प्रॉपर्टी, यानी जिसमें बाकी सबसे जो मिलनसार नहीं हो, जो, जो बाकी सब में कॉमन नहीं हो, ऐसा जिसके अंदर कुछ ना कुछ कमी हो, इस तरीके का कोई एक ऑप्शन आएगा, वो आपको टिक करना है बेटा। यहाँ पर बहुत ही सावधानी से, बहुत ही सोच विचार करके इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, क्योंकि आ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। अच्छे क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन है सर ये स्पेशल, मतलब ये क्वेश्चंस एग्जाम्स के अंदर आते हैं तो बच्चों को थोड़ा सा डर भी लगने लग जाता है, क्योंकि इन क्वेश्चंस के अंदर मात खा जाते हैं बच्चे, बहुत बार परेशानियां पैदा हो जाती हैं बार बार। बेटा यहाँ पर एक आध चीज आप ध्यान से देखें, मैंने नोटिस कर लिया, आप भी अगर स्क्वायर और क्यूब जो आपकी नजरों में अगर होगा <coughs> सॉरी, तो आप नोटिस कर सकते हैं। बेटा देखो जो आठ है ना, जो आठ यहां पर दिया है बेटा, छह, छह का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा, नौ का यहाँ मामला नहीं है, चार का भी नहीं है, लेकिन बेटा ये जो आठ है, जो स्मॉलेस्ट डिजिट है इस पहले ऑप्शन के अंदर, इस आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौसठ और आठ की क्यूब हो जाएगी बेटा पांच सौ बारह। देख लें आप, यही एकमात्र ऐसा ऑप्शन है जो बाकी सबसे डिफरेंट है, बाकी सबसे अलग है, बाकी सब में कॉमन प्रॉपर्टीज नहीं है लेकिन इसमें है। अब इन तीनों के अंदर निश्चित रूप से कुछ न कुछ ऐसी प्रॉपर्टी मिलेगी। Find out the pair numbers that does not belong to the group for lack of common property. जो एक ऐसा ऑप्शन चूज करना है जिसके अंदर बाकी सब सबसे कॉमन प्रॉपर्टीज नहीं है, यानी इन तीनों के अंदर कोई ना कोई कॉमन प्रॉपर्टी मिलेगी इसको छोड़कर। अब बेटा देखते हैं, छत्तीस का भाग अगर दे दूं मैं छह के अंदर तो छह आ जाएगा, और दो सौ छह में अगर मैं छह का भाग दूं बेटा बाकी सभी के अंदर, बाकी सभी के अंदर कॉमन है, पॉइंटों में आंसर आ रहा है, एक कॉमन रूप से पॉइंट्स के अंदर चीजें सॉल्व हो रही हैं भाग देने पर इस डिजिट का, ये जो डिजिट हमें दे रखी है बीच वाली, इस डिजिट का भाग देने पर कॉमन प्रॉपर्टी आ रही है, सभी में पॉइंट्स आ रहे हैं, इसको छोड़कर ये स्क्वायर और क्यूब है, ठीक है। इसी तरीके का एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके का है और आपकी स्क्रीन के ऊपर रख रहा हूं मैं सर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा सामने, फटाफट निकालिए बेटा, जल्दी से निकालने की कोशिश करेंगे इसको। तो बेटा देखिए ये सवाल, फटाफट इस पर ध्यान देंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा ये वाला भी, शानदार सवाल है ये वाला भी, छब्बीस एक सौ छब्बीस। बेटा ध्यान से अगर इसको आप कंपेयर करेंगे तो ये आराम से आप क्वेश्चन कर सकते हैं, कोई इसमें टाइम नहीं लगेगा आपको। देखो बेटा ध्यान, यहां पर अगर मैं पांच की स्क्वायर करूं बेटा तो कितनी हो जाएगी, पच्चीस हो जाएगी। और अगर मैं उसमें एक जोड़ दूं बेटा तो क्या छब्बीस हो रही है क्या? क्लियर है? आ जाइए बेटा, पांच की स्क्वायर की है तो पांच की क्यूब भी कर दो जरा, एक सौ पच्चीस हो रही है क्या? उसमें भी एक जोड़ दो, एक सौ छब्बीस। पैंसठ, यार पैंसठ किसकी स्क्वायर नजदीक कौन है? चार भी नहीं है, पांच छह सात फोर्टी नाइन आठ चौसठ, यार आठ की स्क्वायर प्लस एक पैंसठ, और यहां पर आठ की क्यूब पांच सौ बारह प्लस एक पांच सौ तेरह। बोलो मामला बैठ रहा है कि नहीं? कोई परेशानी तो नहीं होनी चाहिए, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए सर। सिंपल सा है अगला वाला मामला, तीन की स्क्वायर नौ प्लस एक दस, लेकिन बेटा तीन की क्यूब जो होती है वो सत्ताईस होती है और सत्ताईस में एक जुड़ने पर यहां पर ट्वेंटी एट आना चाहिए था, ट्वेंटी सेवन आया, यानी ये थोड़ा सा ऊपर वालों से डिफरेंट है, भिन्न है, अलग है, कोई अलग प्रॉपर्टी लेकर पैदा हुआ है। <laughs> आ जाओ, ये देखो चार की स्क्वायर प्लस एक सोलह प्लस एक सत्रह, और चार की क्यूब चौसठ प्लस एक पैंसठ। क्लियर है बेटा? अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। बेटा विषम कोई एक बंदा जो थोड़ा सा डिफरेंट हो इन चारों में से, उसे आपको फाइंड आउट करना है और उसका आंसर बताना है। एक बंदा थोड़ा सा अलग होना चाहिए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए इंश्योरेंस जो होती है ना, बीमा, भविष्य निधि, प्रोविडेंट फंड और शेयर, ये तीनों चीजें ऐसी हैं जिनमें आप अपनी जिंदगी का पैसा पूरा का पूरा लगाते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्टमेंट के पर्पज है, कुछ ना कुछ लेते हैं आपसे, तब आपको कुछ ना कुछ देते हैं। जबकि वेतन आपको खुद को लेना पड़ता है सर, वेतन लेकर ही तो इनमें जमा कराते हैं भाई, इंश्योरेंस करवाएंगे, पीएफ करवाएंगे, शेयर है ना, पीएफ अपने आप ही कट जाता है। तो ये सैलरी जो है ये केवल एकमात्र ऐसी चीज है जो आपको चाहिए, बाकी सब आप काम करते हैं, बीमा करवाते हैं, प्रोविडेंट फंड और शेयर्स, पैसा इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ए सी ई, बेटा हमेशा नंबरिंग से भी आप अपने दिमाग में रखें, लिखने की आवश्यकता नहीं है, नंबरिंग से भी हमेशा अल्फाबेट्स का मामला सेट हो जाता है। एक, फिर तीन है, फिर पांच है, छह, फिर आठ है बेटा, फिर दस है, यहां पर ग्यारह, ये बारह और ये तेरह, और बेटा ये उन्नीस, इक्कीस और तेईस। ध्यान से देखो मैंने लिखा है ना, लिखने मात्र से तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर निकल आएगा, केवल लिखने मात्र से तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर निकलकर फटाफट विद इन सेकंड निकल आएगा बेटा। देखो क्लियर है सभी के? क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन सी। बेटा सबके अंदर डिफरेंस दो दो का, एक से तीन, तीन से पांच, छह से आठ, आठ से दस, उन्नीस से इक्कीस, इक्कीस से तेईस, सबके अंदर प्लस का दो का डिफरेंस है, जबकि केवल सी वाले ऑप्शन के अंदर प्लस का वन डिफरेंस है। खेल खत्म, पैसा हजम। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर, चार सौ इकतालीस, चार सौ चौरासी, पांच सौ उनतीस, बहुत ही शानदार सवाल है, मतलब देखते ही इसका आंसर निकल कर आ गया कि भाई इसका आंसर ये होगा, है ना। अब तुम लोग बताओ फटाफट जल्दी से, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, कॉपीज अपने साथ में रखना, हर नोटबुक में क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए है, बी है, सी है, डी है, तुम्हारे होना चाहिए। और दोबारा रिकॉर्डिंग चलाकर या फिर अभी इसी समय एट प्रेजेंट टाइम आप पता लगाएं कि इसका सही जवाब क्या है, मैंने जो लिखा है क्या वो मेरा आंसर सही आया है, गलत आया है तो कितना आपने टाइम उसमें लिया है। ये सब चीजें ही आपको बेहतर बना पाएंगी। स्क्वायर और क्यूब में परेशानी हो रही है, याद कर लें, एग्जाम में जाकर पछताने से कोई फायदा नहीं है। हमें ये स्क्वायर और क्यूब, हमें ये क्वेश्चंस कोई भविष्य में कोई काम नहीं आएंगे, लेकिन ये उस मुकाम तक पहुंचाएंगे जहां पर हमें पहुंचना है। तो बेटा हमेशा भविष्य की फिक्र करनी है तो निश्चित रूप से चीजें हमें एक बार पढ़नी पड़ेंगी। आईएएस की तैयारी करते हो तो एक बार पूरे देश की जानकारी लेनी ही पड़ेगी बेटा, तभी जाकर मामला सेट हो पाएगा। देखें बेटा ये सवाल देखें और फटाफट आंसर दें इसका, जल्दी से बताएं बेटा, जल्दी से आंसर दें, स्पीड अपनी मेंटेन रखें।
ठीक है, इक्कीस, चार सौ इकतालीस, बाईस की स्क्वायर चार सौ चौबीस, तेईस की स्क्वायर फाइव ट्वेंटी नाइन। और बेटा अब तुम देखो जरा चौबीस की स्क्वायर होती है क्या पांच सौ छियासठ? हाँ, कितना आना चाहिए था? फाइव सेवेंटी सिक्स आना चाहिए था ना, आया क्या है पांच सौ छियासठ। Option D is the correct answer. खेल खत्म, अगला सवाल बेटा पच्चीस की स्क्वायर छह सौ पच्चीस। खेल खत्म, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा, फटाफट देखें और जवाब दें इसका। बेटा अगर मैं यहां पर कंपैरिजन करूं, इनमें से एक आपको अलग है जो है वो छांटना है, एक गलत है कोई वो छांटना है। बेटा देखो अगर मैं पीछे से चलूं या आगे से चलने, बेटा यहां पर दो का डिफरेंस है, ठीक है, यहां पर भी दो का डिफरेंस है, यहां पर एक का डिफरेंस है, यहां पर दो का डिफरेंस है और यहां पर एक का डिफरेंस है। बेटा पीछे वाला पैटर्न तो समझ में आ रहा है, एक दो एक, यहां पर फिर डिफरेंस होना चाहिए था दो का और यहां पर डिफरेंस होना चाहिए था एक का, यानी सात के बाद एक का डिफरेंस होकर यहां पर आठ आना चाहिए था, ना कि नौ आना चाहिए था, ठीक है। फिर आठ आ गया, आठ नौ दस ग्यारह, यानी कि तीन का डिफरेंस हो जाता मामला यहाँ पर, मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है। सर एक दूसरा तरीका अगर अपनाएं इसके अंदर, तो इस नौ को छोड़कर बाकी कोई भी ऐसी डिजिट नहीं है जो कि स्क्वायर है, पूर्ण स्क्वायर है, तो nine is the correct answer. नौ ऐसा है जो इन सब में थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा भिन्न है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, यदि घड़ी में समय छह बजकर बीस मिनट हो रहे हो, बेटा देख लें, मिनट की सुई तो होगी बेटा यहां पर, और घंटे की जो सुई है वो होगी बेटा यहां पर, ठीक है। छह बजकर बीस मिनट समय हो रहा है और बंदा ये बोल रहा है कि मिनट की जो सुई है, ये जो मिनट की सुई है ये उत्तर पूर्व यानी कि नॉर्थ ईस्ट में है। मुझे ये बताओ क्या ये मिनट की सुई नॉर्थ ईस्ट में है क्या? मतलब बंदा बोल रहा है ये जो डायरेक्शन है इस डायरेक्शन को बंदा नॉर्थ ईस्ट बना रहा है, जो कि गलत है, जो कि गलत है। डायरेक्शन डाउट क्वेश्चंस, डायरेक्शन दिशा भ्रम, यानी गलत डायरेक्शन बोलता है, उसे सही करनी पड़ती है। सर इसे नॉर्थ ईस्ट बनाएं, नॉर्थ ईस्ट बनाने के लिए इसे 90 डिग्री रोटेशन देना पड़ेगा, तभी जाकर ये ना नॉर्थ ईस्ट बनेगी बेटा। तो बोल क्या रहा है, घंटे की सुई किस दिशा की ओर इंगित करेगी? अब बेटा ये जो घंटे की सुई है, हावर नीडल, ये है आपकी इस समय साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, नीचे की तरफ साउथ, इस तरफ वेस्ट, साउथ वेस्ट में। इसे भी 90 डिग्री रोटेट कर दें इस डायरेक्शन में, 90 डिग्री रोटेट कर देंगे बेटा, आ जाएगा साउथ ईस्ट। यानी अगर, अगर मिनट की सुई नॉर्थ ईस्ट में होगी तो घंटे की सुई साउथ ईस्ट में होगी, दक्षिण पूर्व दिशा में होगी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। बेटा कैलेंडर का क्वेश्चन है और कंपैरिजन वाला क्वेश्चन है, केवल बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान से समझें बेटा। कोई बाकी की चीजें पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। हरी को याद है कि 13 से 16 के बीच आती है। बेटा 13 से 16 के बीच वाली जो डेट्स हैं उनको मैं मेंशन कर देता हूं। 13 से 16 के बीच आता है 15, 13 से 16 के बीच कौन आती है? 14 और 15। और बेटा उसके पिता को याद है कि 14 से 18 के बीच जन्मदिन है उसका, 14 से 18 के बीच, सर 14 से 18 के बीच में आएगा 15, 16 एंड 17। बेटा इन दोनों में से जो कॉमन होता है उसी दिन बंदे का जन्मदिन होता है, उसी दिन शादी की सालगिरह होती है। जो भी आपको मैटर दे रखा हो वो उसी दिन, मतलब ढोल नगाड़े जो बजाने हैं ना वो कॉमन वाले दिन बजाने हैं। इसको याद है कि 13 से 16 के बीच यानी 14 और 15 को हो सकता है। इसको याद है कि 15 से 18 के, 14 से 18 के बीच यानी 15, 16, 17 को उसका जन्मदिन हो सकता है। तो कॉमन है बेटा 15, यानी बंदे का जन्मदिन है बेटा 15 तारीख को। क्लियर है? अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है बेटा। एक बार आप लोग थोड़ा सा इस पर विचार विमर्श करें और फटाफट क्वेश्चन को निकालने की कोशिश करें। मैं बता रहा हूं अभी, ऑप्शंस देख लें सभी। हम वो तूफानी शूरवीर हैं जो मौत का रास्ता बदल दें, हम वो तूफानी शूरवीर हैं जो मौत का रास्ता बदल दें। और ये एग्जाम तो क्या चीज है, बड़े-बड़े एग्जाम क्लियर कर ले बेटा, कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा आप संघर्ष करते रहेंगे, निश्चित रूप से सफलता आपके द्वार पर पहुंचेगी। आप इस सवाल को देखें, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा। 48 जो है 48, 48 में आप 2 का भाग दे दें, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, ठीक है। और ये आ चुका है सर डिवाइड बाय 2, बेटा अगली वाली जो संख्या है वो आप ध्यान से देखें, मल्टीप्लाई बाय फोर करने से 96 आ रहा है, ठीक है। 24 को 4 से मल्टीप्लाई कर दें आप, 96 आ रहा है। बेटा दोबारा डिवाइड बाय टू कर दें बेटा, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, क्लियर है बेटा। दोबारा मल्टीप्लाई बाय फोर कर दें बेटा, एट फोर जा thirty two, two carry three, four four जा sixteen plus three nineteen, one ninety two, clear है बेटा। यहां पर डिवाइड बाय टू, टू होगा, टू नाइन जा एटीन, टू सिक्स जा twelve, ninety six is the correct answer, clear है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। बेटा बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, मिसिंग नंबर के क्वेश्चन, दिमाग लगाएं फटाफट आंसर आना चाहिए आपका। हाँ देखो महाराज, तीन की स्क्वायर कर दी, नौ आ गई और नौ में एक जोड़ दिया। तीन की स्क्वायर कर दी बेटा, नौ आ गई और नौ में एक जोड़ा महाराज दस आ गया। आया कि नहीं आया? आगे बेटा दस की स्क्वायर कर दी, सौ आ गया, सौ में एक जोड़ा बेटा एक सौ एक आ जाएगा। क्लियर है कि नहीं है बेटा? एक सौ एक की स्क्वायर कर दें, एक सौ एक की स्क्वायर हो जाएगी one zero two zero one. एक सौ एक की square one zero two zero one plus one कर दें बेटा, वन जीरो टू जीरो टू। बोलें कोई परेशानी हो रही है तो, किसी भी भाई या बहन को कोई परेशानी है तो बताओ। सवालों का सिलसिला है, धीरे धीरे बीत जाएगा। चलें अगले सवाल के ऊपर, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलें बेटा, फटाफट बताएं जल्दी से। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा ये वाला भी। बेटा ध्यान से देखें, डी से एफ, डी से एफ दो जुड़े बेटा, एफ से एच, एफ छह पर ये आठ पर, दो जुड़े, एच आठ और जे दस, तो दस में दो जोड़ देंगे बारह पर एल आएगा बेटा। एल सभी के अंदर कॉमन आ रहा है, लास्ट वाला अल्फाबेट जो है वो सभी के अंदर डिफरेंट है, कुछ नहीं करना है, लास्ट वाले अल्फाबेट देख लो वहां पर कौन आना चाहिए। जे से बेटा दस से बारह दो जुड़ा है, बारह से फोर्टीन दो जुड़ा है, फोर्टीन से सिक्सटीन दो जुड़ा है, सिक्सटीन से एटीन दो जुड़ के आर आ जाएगा बेटा, एल आर। पहले शुरुआत में एल होना चाहिए, लास्ट के अंदर आर होना चाहिए, तो केवल बी ऑप्शन है जिसमें एल और आर है।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। मेंटल को L N D F M O S U Z B K M लिखा जाता है, तो उस कोड में टेस्ट को क्या लिखा जाएगा? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन कई बार ये भ्रमित कर देता है बच्चों को। देखो मेरे राजकुमार साथियों, देखो ध्यान से देखो बेटा, मेंटल जो है ना उसको बंदे ने लिखा है L N T F M O S U Z B K M. बेटा बंदे ने छह लेटर्स को, छह लेटर्स को बारह लेटर्स में कन्वर्ट कर दिया, तो कुछ ना कुछ रास्ता तो निकाला होगा। बारह लेटर्स में कन्वर्ट किया है तो निश्चित रूप से एक एक अल्फाबेट को, निश्चित रूप से एक एक अल्फाबेट को कोई दो दो लोग कोड कर रहे हैं, दो दो। क्यों बेटा? बेटा एम से एल एन, बेटा आप ध्यान से देखो, एम से जस्ट पहला एल और एम के जस्ट बाद वाला एन, दोनों हैं पर्टिकुलर जगह पर अपनी। बेटा ई से जस्ट पहला डी और ई के जस्ट बाद वाला एफ अपनी जगह पर है। एन से जस्ट पहले एम आता है और एम के बाद में ओ आता है अपनी जगह पर। टी से जस्ट पहले एस और बाद में यू, ए से जस्ट पहले जेड आएगा बेटा और बाद में कौन आएगा? बी। एल से जस्ट पहले के आएगा बेटा और बाद में कौन आएगा? एम। देख लेते हैं टेस्ट बेटा, टी से जस्ट पहले एस आता है और टी के बाद में यू आता है, एस यू। ई से जस्ट पहले डी आता है और बाद में जस्ट एफ आता है बेटा। एस से जस्ट पहले एस यू डी एफ, वैसे तो अच्छा दो दो ऑप्शन हैं, ठीक ठीक ठीक, और निकाल लेते हैं। एस से जस्ट पहले आर आएगा बेटा और एस के बाद में टी आ जाएगा बेटा। टी से जस्ट पहले एस आ जाएगा और बाद में यू आ जाएगा। S U D F R T S U, option number D is the correct answer. Clear है फंडामेंटल सभी के? फंडामेंटल्स क्लियर होने चाहिए बेटा सभी के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा, टाइपराइटर को लिखा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। टाइपराइटर, सवाल को देखते ही ऐसे सवाल झक जैसे एकदम दिमाग के अंदर आ रहा है बेटा। <laughs> G B K V T I R G V I. बेटा ध्यान से देखो आप, यहां पर टी आता है बेटा, इनका जस्ट अपोजिट अल्फाबेट है, जो नीचे की तरफ है अपोजिट अल्फाबेट है। अगर किसी भाई या बहन को अपोजिट अल्फाबेट की नॉलेज नहीं है तो नॉलेज कर लेना बेटा। कोई भी अल्फाबेट है उसकी जो नंबरिंग है उसको 27 में से, क्योंकि टोटल अल्फाबेट 26 होते हैं, लेकिन 26 में आप एक और जोड़ दें 27। रैंकिंग का नियम होता है कि पीछे से अगर आप चल रहे हैं एक और एक्स्ट्रा ले लें ताकि एग्जैक्ट लोकेशन पर पहुंच जाएं। तो बेटा 27 में से 20 को लेस करूंगा, 7 बचेंगे, 7 पर आता है बेटा जी। ठीक है, अगर अपोजिट के बारे में पता करना है तो। अब बेटा हमें अपोजिट पता करना है स्टेनो का, एस आता है बेटा 19 पर, और अगर एस 27 में से 27 में से एस 19 अगर लेस करता हूं तो बेटा इसका अपोजिट आ जाएगा एच। सभी के अंदर एच नहीं है, केवल इसके अंदर है और इसके अंदर है। बेटा लास्ट वाले दोनों अल्फाबेट्स के नंबर अलग अलग हैं, डिजिट अलग अलग है, तो केवल लास्ट वाला निकाल लो, बाकी सबको निकालने की जरूरत नहीं है। स्टेनो के अंदर और किसी को नहीं निकालना, ओ का अपोजिट निकाल लो। ओ आता है बेटा 15 पर, कितने पर? 15 पर। 15, 27 में से 15 लेस कर देंगे ना बेटा, तो बेटा 12 आ जाएगा। 12 पर इसका अपोजिट हो जाएगा एल। तो शुरू में तो एच आना चाहिए और लास्ट में एल आना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर बी के अंदर। सवाल में समय भी कम लगे और बेस्ट चीजें सीखने को मिले, पैटर्न वो अपनाना है आप। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, फटाफट देखें, फटाफट जल्दी जोश के अंदर। P बराबर 16, मैं P बराबर 16 यानी मेरा नंबर ही 16वां है, तो टैप बेटा T आता है 20 पर, A आता है 1 पर और P आता है 16 पर, जोड़ देंगे सबको 37 आ रहा है। बिल्कुल टैप का मतलब 37 ही दे रखा है। तो कप कितने पर आएगा बेटा देख लेते हैं। कप C आता है 3 पर, U आता है 21 पर और P आ, P आता है 16 पर। बेटा जोड़ दें 16 और 1 17, 17 और 20 37 plus 3 39 is the correct answer. Clear है सभी के? नेक्स्ट अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। E बराबर 5, बेटा E, मैं E बराबर पांचवें स्थान पर आया हूं, यानी मेरी पोजीशन पांचवी है, तो हैन बराबर हैन एच आता है 8 पर, 5 पर और 14 पर। बेटा 14 और 5 19 प्लस 8 27, ये रहा बेटा 27। बेटा pen 35 is the correct answer, जोड़ लिया मैंने तो 16 5 और 14, 16 और 14 30 प्लस 5 35। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। बेटा ये अगर दिक्कत कर रहा हो तो मैं लिख भी देता हूं, कोई परेशानी नहीं है।
वैसे पता है सोलह और फोर्टीन थर्टी हो जाते हैं, प्लस फाइव थर्टी फाइव हो गए। अगला देखो, राजू एक परिश्रमी व्यक्ति है। स्टेटमेंट और कंक्लूजन का क्वेश्चन है हमारा। राजू एक परिश्रमी व्यक्ति है। बेटा यहाँ पर राजू को डिफाइन कर रखा है कि राजू जो है वो एक परिश्रमी व्यक्ति है, और दूसरा वाला बोला है कि प्रत्येक को कठिन परिश्रम करना चाहिए। दूसरा निष्कर्ष है हमारा, प्रत्येक को कठिन परिश्रम करना चाहिए। सर ऊपर वाली जो चीज है स्टेटमेंट और कंक्लूजन, ये बेटा सिलॉक्स का क्वेश्चन नहीं है। कुछ कुत्ते बिल्ली है, कुछ गधे खरगोश है, उस टाइप का क्वेश्चन नहीं है। ये उस स्टेटमेंट कंक्लूजन का क्वेश्चन है जिसमें आपको अपनी मेंटल एबिलिटी का यूज लेना पड़ेगा। जो चीज आपसे कही जाए केवल उसके बारे में ही सोचना है, उसके अलावा एक्स्ट्रा चीजें पर्टिकुलर आपको ऐड नहीं करनी है अपने मन से, ठीक है। स्टेटमेंट कंक्लूजन का ये रूल होता है। ऊपर अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो कंक्लूजन नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है। आइए बेटा देखिए, परिश्रमी व्यक्ति को राजू की तरह सदैव पुरस्कार मिलता है। राजू परिश्रमी व्यक्ति है इसीलिए राजू को पुरस्कार मिलता है। तो राजू एक परिश्रमी व्यक्ति है, अपने आप निकल कर आया मुँह से, अपने आप मैंने बोला कि राजू परिश्रमी व्यक्ति है तभी राजू को क्या मिल रहा है, पुरस्कार मिल रहा है। क्लियर? डिफाइन कर रखी है, जो कर रखी है वो पूछ बोला है, मैंने इसको टिक कर दिया, सही है भाई। ये प्रत्येक को कठिन परिश्रम, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ ऊपर की तरफ कि सब लोग कठिन परिश्रम करो, एक्स्ट्रा चीजें कुछ भी आएँगी देन दीज आर रॉन्ग, गलत होंगी सर वो। केवल निष्कर्ष पहला निकलता है, only conclusion first follows. Next, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, ध्यान से देखें। सभी अंग्रेजी चलचित्र हिंसक है, मतलब इंग्लिश मूवीज जो हैं वो हिंसक है, थोड़ा सा वायलेंट है, मतलब मार धाड़ खून खराबा ये सब चीजें हैं, है ना। बोलते हैं ना वायलेंस वायलेंस वायलेंस, वो बात सुनिए, मतलब मुझे वायलेंस, केजीएफ का डायलॉग है ना, मुझे वायलेंस पसंद नहीं है, तो वही बात, वायलेंस को कम करना है ना। बंदा बोल रहा है इंग्लिश मूवीज के अंदर वायलेंस बहुत ज्यादा है, इसीलिए लोग, सेकंड वाले में बोल रहा है कि कुछ लोग इंग्लिश मूवीज इसलिए देखते हैं क्योंकि उन्हें वायलेंस वाली मूवीज देखना पसंद है। ये बात स्टेटमेंट के अंदर बंदा बोल रहा है, मैंने दोनों स्टेटमेंट से ये कंपैरिजन निकाला है। पहला, अंग्रेजी चलचित्र देखने वाले सभी लोग हिंसा को पसंद, बिल्कुल निश्चित रूप से जो इंग्लिश मूवीज देख रहा है उसे वायलेंस पसंद है तभी वो इंग्लिश मूवीज देखेगा। केजीएफ मूवीज भाई जिसे सुबह शाम रात दिन सुबह शाम अल्लाह का नाम, भगवान का नाम है ना, जीसस क्राइस्ट का, जिसका भी नाम, भगवान का जो भी रूप है उसका नाम 24 घंटे पूजा पाठ में लगा हुआ है, उसे वायलेंस की मूवीज पसंद आएगी क्या? अचानक से केजीएफ दिखाने पे भेज दो, वो तुरंत करने लग जाए राम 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 है, देख ही नहीं पाएगा। तो वही कहानी है बेटा, सभी लोग जिन्हें इंग्लिश मूवीज, इंग्लिश मूवीज जो देखने हैं गए हैं उन्हें वायलेंस पसंद है, बिल्कुल सही बात बोल रहा है बंदा, जो देखने गया है उसे पसंद है तभी वो देखने गया है। सेकंड नंबर की बात बोल रहा है सर इसमें, जिन लोगों को हिंसा अच्छी लगती है वे सभी अंग्रेजी चलचित्र, मतलब जिसे हिंसा अच्छी लगती है वो निश्चित रूप से चलचित्र देखेगा ही देखेगा। अरे यार ऊपर ऐसा बोला ही नहीं गया है, है? हिंसा, जेल में बैठे हुए सभी लोग लगभग 80% को हिंसा पसंद है, करते ही हैं। मूवीज देखने जाते हैं क्या? ना ना ना, ऐसी चीज ऊपर बोली थोड़ी गई है यार, गलत। केवल पहला निष्कर्ष निकलेगा। अगला सवाल रैंकिंग का क्वेश्चन बेटा, ए बाएं से 11वें स्थान पर है, देख लें बेटा, लेफ्ट साइड से बाईं ओर से ए नाम का जो बंदा है वो 11वें स्थान पर है, ठीक है। बी नाम का जो बंदा है वो राइट साइड से 10वें स्थान पर है, टेंथ पोजीशन पर है बी नाम का बंदा, ठीक है। इंटरचेंज कर लिया बेटा, दोनों ने पोजीशंस अपनी अपनी इंटरचेंज कर ली। इंटरचेंज करने के बाद में ये ए नाम का जो बंदा है 11वें पर जो रहेगा वो तो बी आ जाएगा और इधर से 10वें पर जो रहेगा उसकी जगह पर ए आ जाएगा। इंटरचेंज करने के बाद में बंदा बोल रहा है कि ए नाम का जो बंदा है वो लेफ्ट साइड से 18वें पर, इधर से ए नाम का बंदा 18वें पर आ जाएगा। ए की दोनों तरफ से पोजीशंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, लेफ्ट से 18वें पर, राइट से 10वें पर। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट निकालने हैं, इस दोनों को जोड़ दो, 18 और 10 28, 28 में से एक कम करेंगे क्योंकि ए को इधर से भी जोड़ रहा हूं, ए को इधर से भी जोड़ रहा हूं, दोनों तरफ से नहीं जोड़ना है यार, बंदा एक है एक ही तरफ से जोड़ो, माइनस वन कर देंगे बेटा। फॉर्मूला क्या होता है बेटा, 10 प्लस 18 माइनस 1, जो भी आएगा उसमें माइनस वन कर दें बेटा, 27 is the correct answer. Clear है? अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, अर्थमेटिकल प्रॉब्लम्स, अंक गणितीय प्रश्न। एक जगह पर कुछ लड़के और कुछ कुत्ते हैं, ठीक है भाई, कुछ तो लड़के हैं और कुछ कुत्ते हैं, ठीक। यदि सिर की कुल संख्या 7 है, सिर जो है वो 7 है और पैर जो है वो 20 हैं, ठीक है, सिर तो होंगे 7 और पैर जो है वो 20 हैं, तो कितने लड़के और कितने भाई, सिरों की संख्या 7 है, मतलब टोटल कुत्ते और अगर सिर की संख्या 7 है ना तो इसका मतलब ये मान लेना कि कुत्ते और लड़के दोनों मिलाकर 7 हैं। एक ही सिर होता है, हो सकता है 5 कुत्ते हो एक आदमी हो सकता है 5 आदमी हो एक कुत्ता हो, कुछ भी हो सकता है। 7 होंगे टोटल, 2 सॉरी।
लेकिन जो पैरों की संख्या होती है वो डिफरेंट होती है। बेटा कुत्ते के चार पैर होते हैं, सबको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो महाराज मैं दिखा देता हूँ, डायग्राम बनाकर देख लो। मैं हाँ, ये चार पैर होते हैं बेटा कुत्ते के, और आदमी जो होता है ना महाराज, उस आदमी के केवल दो ही पैर होते हैं। ठीक, हाँ, अब बेटा जाहिर सी बात है, अगर दोनों को मिलाकर, आदमी और कुत्ते दोनों को मिलाकर बीस पैर हैं टोटल, तो अब हमें कुत्ते वाला मामला देखना है। अगर पांच कुत्ते हुए बेटा, पांच हुए तो एक कुत्ते के चार पैर हैं तो कुत्ते ही पांच हो जाएंगे, लड़के तो होंगे ही नहीं, फिर खेल खत्म। चार कुत्ते हैं तो चार इंटू चार यानी सोलह पैर हो जाएंगे, और तीन लड़के हैं तो तीन के आठ, सोलह और आठ बेटा होते हैं चौबीस, खेल खत्म। बीस नहीं होते हैं, बीस आने चाहिए बेटा। तीन कुत्तों का मतलब है बेटा तीन कुत्तों के चार चार पैर होंगे तो बारह तो पैर हो गए कुत्तों के, और चार लड़के हैं तो आठ पैर हो गए लड़कों के, बारह और आठ बीस, यानी कि मामला बिल्कुल सेट बैठ रहा है, यही होगा आंसर। देख लें आप बेटा, यानी चार तो लड़के हैं, चार लड़के, और तीन जो हैं वो डॉग्स हैं, तो टोटल हो गए सात, ठीक है, सात लड़के, सिर हो गए सात। पैरों की संख्या देख ले बेटा, जो मैन है उनके एक आदमी के दो पैर होंगे और टोटल मैन की संख्या जो है वो चार है, तो बेटा इनके कितने हो गए, आठ पैर हो गए। जो कुत्ते हैं बेटा, एक कुत्ते के चार पैर होते हैं और टोटल कुत्ते दे रखे हैं तीन, तो टोटल पैर कितने हो गए कुत्तों के, बारह। बेटा बारह और आठ जोड़ दो, टोटल कितने हो गए? क्लियर है फंडामेंटल। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। एक टोकरी में सेवों की संख्या एक मिनट में दुगनी हो जाती है, मतलब अगर पहली मिनट में दो सेव हैं तो दूसरी मिनट में चार हो जाएंगी, तीसरी में आठ, चौथी में सोलह, इस तरीके से सेवों की संख्या दुगनी होती जाती है। ठीक है, यदि टोकरी एक घंटे में सेव से भर जाती है, एक घंटे में अगर सेव से भर जाती है, मान लो एक घंटे के अंदर उसके अंदर सौ सेव हैं, तो टोकरी आधी कब होगी यार? पहले घंटे में, यानी साठवीं मिनट जब होगी तब टोकरी के अंदर मान लो सौ सेव हैं, तो यार 59 मिनट होगी, उस समय टोकरी के अंदर 50 सेव होंगे, तभी तो अगली मिनट में दुगने हो जाएंगे सौ। <laughs> जाहिर सी बात है, जस्ट इससे पिछली मिनट में आधे सेव होंगे तभी तो दुगने होंगे, सिंपल सी बात, खेल खत्म। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने। डिक्शनरी ऑर्डर में सेट करना है, लेकिन मीनिंगफुल वर्ड है, मतलब कुछ न कुछ मतलब निकलेगा इस सवाल का। मकान है, सड़क है, कमरा है, कस्बा है और जिला है। देखें बेटा, डिक्शनरी ऑर्डर में सेट कर दें बेटा। सबसे पहले आ जाएगा बेटा तीन नंबर रूम, कमरा, ठीक है, क्लियर है। सबसे पहले कमरा बेटा, और कमरा होगा कहां? मकान के अंदर होगा यार, और कहां होगा? कमरा कहां होगा? मकान के अंदर, ठीक है। मकान कहां पर होगा बेटा? रोड, और कुछ ऑप्शन ही नहीं दे रखा है। कहीं प्लॉट वगैरह कुछ होता तो हम बना देते, लेकिन सड़क है तो सड़क पर बनाएंगे, रोड पर ही होगा, कस्बे के अंदर। सॉरी तीन, हाँ सड़क नहीं आएगा, सॉरी यहां पर कस्बे के अंदर होगा। मकान कहां होगा? कस्बे के अंदर, कोई कस्बा होगा, ठीक है। और कस्बा कहां पर होगा? सड़क पर होगा। और बेटा सड़क कहां पर होगी? जिले में होगी। तीन एक चार दो पांच, option B is the correct answer. अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, चट्टान, पहाड़ी, पर्वत, पर्वतमाला और पत्थर। बेटा पत्थर सबसे छोटी चीज है पत्थर। पत्थर कहां पर होगा? पत्थर कहां पर होंगे? पहाड़ियों पर। और पहाड़ी कहां होगी बेटा? कहां होगी? पर्वत पर, ठीक है। और पर्वत कहां होगा बेटा? पर्वतमाला। और पर्वतमाला पर क्या होगी? चट्टाने बड़ी बड़ी। पांच दो तीन चार एक, पांच दो तीन चार एक, देख लें बेटा, बोले कोई दिक्कत है तो, किसी को भी कोई परेशानी है तो बताएं बेटा। बेटा मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है, sorry by mistake, by mistake एक गलती कर दी, चट्टान, हाँ बेटा छोटे छोटे पत्थरों से मिलकर चट्टान बनती है, गलत, थोड़ा सा मेरी सोच जो है वो गलत हो गई थी। छोटे छोटे पत्थरों से मिलकर चट्टान बनती है और वो जो चट्टान है वो पहाड़ी का रूप लेगी और पहाड़ पर्वत का रूप लेंगे और पर्वत बेटा मिलकर पर्वतमाला का रूप लेंगे, अरावली पर्वत श्रृंखला। लास्ट के अंदर मैंने एक कर दिया था, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, दिमाग थोड़ा सा कहीं और चला गया था।
देखा मैंने गलती हुई है, सुधार दी उसको, सॉरी। ठीक है, पांच एक दो तीन चार। बेटा छोटे छोटे पत्थरों से मिलकर चट्टाने बनेंगी, चट्टानों से पहाड़ियां बनेंगी, पहाड़ियों से पर्वत बनेंगे, पर्वत से पर्वत मालाएं बनेंगी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा, फटाफट देखें, मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, देखते ही सवाल का जवाब निकल कर आएगा फटाफट। बेटा ध्यान से देखें, नौ से यहां पर चार जुड़े हैं नौ के अंदर, तब जाकर तेरह हुआ है, और बेटा तेरह में बाईस जुड़े हैं तो नौ जुड़े हैं बेटा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है यार, ये दो का स्क्वायर हो गया, ये तीन का स्क्वायर हो गया, तो यहां पर मुझे निश्चित रूप से चार का स्क्वायर यानी कि सोलह जोड़ना चाहिए बेटा। अगर मैं सोलह जोड़ता हूं इसके अंदर तो बेटा फोर्टी एट आ जाता है, सॉरी थर्टी एट, थर्टी एट है क्या ऑप्शन के अंदर थर्टी एट है, इसका मतलब यहां पर जो डिजिट आएगी वो आएगी थर्टी एट। क्लियर है फंडामेंटल सभी के। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नौ से बारह बेटा प्लस का चार, सॉरी प्लस का तीन, बारह से अट्ठारह प्लस का छह, बेटा तीन जुड़े छह जुड़े नौ जुड़ने चाहिए अगले वाले के अंदर, नौ जोड़ दें बेटा, अट्ठारह में नौ जोड़ेंगे बेटा ट्वेंटी सेवन है क्या? बिल्कुल है यार, डी वाला ऑप्शन करेक्ट आंसर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा सामने, अंतिम क्वेश्चन आज के सवाल, अंतिम सवाल हमारी डे सेकंड का लास्ट क्वेश्चन बेटा। देखें कौन सा गांव जिला और राज्य का प्रतिनिधित्व करेगा, मतलब आपको वेन डायग्राम ऐसा वेन आरेख, वेन नाम का साइंटिस्ट था जितने चीजों को मॉडिफाई करके बहुत ही छोटे रूप में किया डायग्रामेटिकल रूप के अंदर। तो बेटा देखो गांव, गांव हमेशा बेटा जिला में होगा और जिला बेटा हमेशा किसी राज्य के अंदर होगा। एक चीज हमेशा आप ध्यान रखें बेटा, कभी भी इस तरीके की चीजें तो हमेशा उनकी क्वालिटीज, उनकी गुणों के आधार पर, उनकी क्वालिटीज के आधार पर आप फैसला करेंगे कि चीजों को किस तरीके से मॉडिफाई करना है। जैसे मान लीजिए इसका आंसर तो बी हो जाएगा, जैसे मान लीजिए डॉक्टर आ गया, आदमी आ गए और औरत आ गए, इनका डायग्राम बनाए तो महाराज अब आदमी औरत के अंदर आ जाएगा क्या कि सारे के सारे आदमी जितने भी औरत हैं? नहीं, क्वालिटी इनकी गुणों के आधार पर कुछ आदमी भी हो सकते हैं और कुछ औरत भी हो सकती है, कुछ आदमी भी हो सकती हैं और कुछ औरत भी, मेल और फीमेल अलग अलग है सर, दोनों की क्वालिटीज अलग अलग है, डिफरेंट है। डॉक्टर बेटा, डॉक्टर जितने भी आ, मेल हैं जितने भी डॉक्टर हैं उनमें से आधे डॉक्टर मेल हैं और आधे डॉक्टर फीमेल हैं। इस तरीके से पोर्शन जो है वो आधा आधा दोनों के अंदर पार्टीशन हो जाएगा, बट जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब है डॉक्टर एक क्वालिटी थी, गुण था, मैंने दोनों के अंदर बांट दिया। तो हमेशा वेन डायग्राम में क्वालिटीज को देखकर फैसला करेंगे कि हमें करना क्या है, फैसला क्या लेना है। और हमारे चैनल RESULT GURU पर आप ध्यान से जो, आप ध्यान से हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर आप अटैच कर लें ताकि आपको पीडीएफ फाइल्स वगैरह रेगुलर बेसिस पर मिलती रहे। आप उसमें कमेंट करें, लिंक कुछ भी लिख कर भेजें, अगर कुछ सुधार करना है तो हम उसमें सुधार करेंगे, कुछ नए टाइप के क्वेश्चन जोड़ने हैं हम जोड़ेंगे। सेकंड चीज, हमारे यूट्यूब चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करना ना भूलें। अगर आप शेयर करते हैं, कोई बच्चा हमारे इस चैनल पर अच्छी चीजें पढ़ने को मिलती हैं उसे, तो निश्चित रूप से वो आपका, निश्चित रूप से वो आपका उपकारी रहेगा। और सोचो एक कोई टेस्ट सीरीज हमने चलाई है, उसके पांच क्वेश्चन आ गए, तो यार वो निश्चित रूप से तुम्हें भूलेगा ही नहीं कि तुमने उसे एक चैनल शेयर किया था जिसके पांच क्वेश्चन एग्जाम्स के अंदर आ गए। और आपको जो क्वेश्चन हम करवा रहे हैं बेटा, ये क्वेश्चन लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित हैं। आप कोई भी एग्जाम देने जाते हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको उस एग्जामिनेशन के अंदर निश्चित रूप से लगातार मिलते रहेंगे। तो हमारे चैनल से लगातार जुड़े रहिए, शेयर जरूर करना। Thank you very much to all of you. Thank you to join us.